दोस्तों आज बात करेंगे हमारे परोशी देश पाकिस्तान के बारे में 25 अगस्त को पाकिस्तान की सरकार ने ये घोशित किया कि पाकिस्तान है आज की डेट विक स्टेट आफ एमेरजेंसी में करण क्योंकि आज़े से आरा पकिस्तान आज पानी में डूब रहा है जून 2022 की बात है जब पकिस्तान के अंदर हैवी रेनफॉल चालो गई मौनसून सीजन था और बड़ा करण था क्लाइमेट चेंज Climate Change और Heavy Monsoon के बाग पाकिस्तान की सरकार ने उतना ध्यान नहीं दिया और आज सिंद, डिलगेट बलतिस्तान, बलूचिस्तान और पंजाब कैसे प्रोविंस के अंदर Around 200-300% ज्यादा Rainfall रिसीव हुई है पाकिस्तान में जून और अगस्त के वहीने में इसकी वज़े से पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी flood condition आ गई है जिसको one of the major catastrophe कहा जा रहा है पाकिस्तान के अंदर after 2010 इसके कारण पाकिस्तान के अंदर हजार से ज्यादा लोगों की मिर्टी हो गई है और तीस लाग से ज्यादा लोग अपने घर छोड़ कर कहीं और पर पना लेने के लिए मजबूर हो गए हैं ना जाने कितने सारे लोग अपना घर छोड़ चुके रहे हैं कितनी सारी crops बरब पाद हो गई हैं कितने सारे अनिमर्स डिस्प्लेश हो गए हैं इस इस दी करेंट कंडिशन जो आई पाकिस्तान फेस कर रहा है हम तो बस यहीं चाहते हैं कि जल से जल यह जो कटास्ट्रॉफ हो यह खतम हो और वहाँ पर भी जो लोग हैं उनको सेफ रिहाबिलिटेशन ले लोग हैं